दोस्तो ऑनलाइन मेडिसीन डिवाव चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको अट्रिवीन नसल ट्रॉक के बारे में बताऊँगा नसल स्प्रे के बारे में बताऊँगा दोस्तो यह जो अट्रिवीन नसल स्प्रे मार्केट में उपलब्द है यह जिसके कमपनी है दोस्तो 66 रुपेश और 50 पाईस है तो दोस्तो यह जो और ट्रिविन ड्रॉप मार्केट में उपलब देखेंगे दोस्तो यह इसे बॉटल पैक में आता है इसको दोस्तो ऐसा उल्टा करके डालेंगा इसा तो बुंद गेरते हैं जिसको ड्रॉप बोलते हैं नसल ड्रॉप और नीचे से इसा स्ट्रेट इसको जोर में दबाते हैं तो इसका स्प्रे निकलता है दोस्तो तो जिसको स्प्रे भाव में यूज किया जाता है दोस्तो तो डबल इसका यूज होता है दोस्तो आज़र ड्रॉपर भी यूज कर सकते आप या फिर स्प्रे लगाके आज़र स जानकारी इसके अंदर दी आप इसको भी पड़ सकते हैं तो तो दोस्तों आज में आपको इसके यूज़हसि इफेक्ट आप और साइड इफिट के बारे भी पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों दोस्तों यह जो फोट hips नजली आख मार्केट में उपलब jeans दे मेंली दोस्तों ये बंदनाख को खुलने में यूज करता है इट इस मेंली यूज़फूल टो रिलीफ फ्रॉम दा नजल कंजेशन तो दोस्तों ये बंदनाख खुलने के लिए बहुत बढ़िया प्रोड़क्ट मार्केट में उपलब दै दोस्तों दोस्तों अगर आपको सर्दी से कुछ तकलिब है बंदनाख है साइनसिटी से अलर्जिक रिनाइटीज है तो उसके लिए बहुत बढ़िया प्रोड़क्ट है और टोस्तों ये आडल्ड के लिए यूज की जाने वाली दवा है बारा साल के नीचे का अगर बच्चा है चाइल्ड है तो उसके लिए अलग से ट्रॉप आता है वाट्रभीन पेडियाट्री दोस्तों इसको कैसा लेना है इसको इसके बारे में बताया गया है अगर इसको adult and children over the 12 year याने 12 साल के आगे के बच्चे के लिए अगर आडल्ड के लिए इसका यूज की करना है दोस्तों इच नॉस्ट्रिल के अंदर टू टू थी ड्रॉप डालना है दिन में से दो बार डालना है दोस्तो दो या तीन बार आप इसको यूज कर सकते है दोस्तो इच नॉस्ट्रिल हर एक नाकुड़ी के अंदर इसको डालना है दो या तीन बुन स्प्रे भी कर सकते है या ड्रॉप बहुत जाना माना प्रोड़क्ट है रिजल्ड होने इंटर्ट प्रोड़क्ट है दोस्तों इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे इसके अंदर कमसा कंटेंट है दोस्तों इसके अंदर और oxymetazone hydrochloride single content वाली दवा है, बहुत बढ़िया content है, combination है दोस्तों, तो बंधना खुलने के लिए बहुत बढ़िया है दोस्तों, इसके side effect के बारे में देखेंगे दोस्तों, mainly इसके side effect, headache, nausea, home eating, अगर आपको कुछ side effect दिखते हैं, तब आपने नजदी की डॉक्टर से मु कंजेस्टन से, तो आप इसको यूज मत करिए, अगर आपका recently कुछ neurosurgery हो गई है, तो भी आप इसको ना यूज करें, या फिर allergic to xylometazoline hydrochloride, और any of the other ingredient in the drop, आपको कुछ allergy है, तो इसका यूज मत किजिए, तो आपके doctor के सला के नुसार, आप इसका यूज कर सकते हैं, दोस्तो, यूज किजिए, आपके doctor के सला के नुसार, यूज किजिए, दोस्तो, ऐसे ही आने वाले बहुत से product के बारे में, मैं आपको जानकारी देते रहूंगा, इसलिए अप मेरी channel को like किजिए, share किजिए, please subscribe my channel, thank you for watching my video.